वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स सरकार किसानों के साथ अन्याय करेगी तो हम अपने गडवन्दन और मंत्री पर दोनों छोड़ सकते हैं तो आएए जानते हैं इस रिपोर्ट में आखिर किस बात से एंडिये की सबसे पुरानी पाटी केंद्र सरकार से नराज है दरसल करोना वाइरस की वज़े से देश में पिछले 18 दिनों से लागातार पेट्रोल डिजल की किम्तों में बढ़ोत्री हो रही है इससे देश के किसानों पर आर्थिक दबाव बढ़ गया है इस पर सुखमीर सिंग बादल ने कहा कि करोना की वज़े से पहले ही किसान धान की ओआके के लिए शुम्हम बढ़ोत्री की मार जल रहे हैं अब सरकारो की किम्तों में भी बढ़ोत्री कर रहे है इस मुद्य पर केंदर सरकार को गंबेता से सोचना चाहिए साथ ही उनोंने ये यादि आभी कहा कि एक कि सभी है पार्डीयों के साथ मिल कर टैक्सव करवा पाने के लिए दिल्ली में केंदर सरकार के खिलाप घरतना देने के लिए अकाली दल तैयार है। कि लॉक्ड़ाउन के दोरान किसानों के हलात को देखते हुए केंदर सरकार ने ऐग्रिकल्छर ओर इंश को मंजूरिद了apid इस ओर्डिनेंस का पंजाब में जम कर विरोध हो रहा है किसानों को डर है कि सरकार इस ओर्डिनेंस के जरी ये फर्सलों की MSP में बदलाओ कर सकती है इस मुद्दे पर अकाली दल के अधग सुखवीर सिंग बादल ने कहा है कि वो परदानमंत्री से आसो असन लेंगे कि MSP य TV कॉर्बाने के लिए त्यार है हम पंजाब के खिसानों के हित्तों कहां नुक्सान नहीं होने देन गें घृतर लबाइक की मोधि सरकार के दूसरे कारेकाल में यह दूसरा मोका है जब आकाली दल ने केंदर सरकार का बिरोध किया है इससे पहले नागरिक्ता संसोधन कानून को लेकर भी आकाली दल ने बिजेपी सरकार से दूरी बना ली थी आकाली दल का कहना था कि CEA में मुस्लिमों का नो होना गलत है उन्हें भी इसमें सामिल किया जाना चाहिए यह बिवाद बीजेपी और अकाली दल में इतना बढ़ गया था कि दिल्ली विधान सबाचुना में बीजेपी ने अकाली दल के साथ अपना गड़वंदन तक तोड़ गया था जिसके बाद अकाली दल ने दिल्ली विजान सबा चुना और नहीं लड़ने का फाशला लिया था लेकिन इसके बावजूद के अंदर सरकार में अकाली दल बनी रही लेकिन इस पर अकाली दल ने खिसानों के अंदेखी करने पर NDA से अलग होने की धम कि दिया अब तो आने वाला समय ही बताएगा कि क्या NDA का हिसा अकाली दल रहेगी या नहीं फिलाल इस रिकोर्ट में इतना ही तो ये थी NDA और अकाली दल में हो रहता ना तनी पर हमारी रिकोर्ट आपको कैसी लगी या रिकोर्ट हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएग साती अकाली दल के इस ब्यान पर आपका क्या विचार है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएग बाकी देदुनिया के खबरों के लिए बने रहे जन्शत्ता के साथ धन्यबाद